नमस्कार अन्नदाता किसान मित्रों, हर रोज की तरह आज आपके साथ मैं हूँ राजू राम राठौड़, जोधपुर, राजस्थान, बिलाड़ा तहसील से। और आज मेरे साथ दूर से चल के आए हैं मेरे फार्म का अवलोकन करने और जीरे के लिए कुछ विशेष जानकारी हासिल करने के लिए बाड़मेर से। इससे पहले मैं इनके बारे में कुछ आपका इंट्रोडक्शन दूँ, जानते हैं आप महोदय जी से। नमस्कार जी,
नमस्कार।
क्या नाम है आपका?
मोतीलाल जैन।
मोतीलाल जी, आप कहाँ से आए हैं?
मैं बाड़मेर से आया हूँ। बाड़मेर के पास में गिराब है। गिराब में मेरी 400 बीघे ज़मीन है। वहाँ जैविक खेती करने का इंटरेस्ट है, इसलिए यहाँ जैविक खेती के बारे में जानने के लिए आया हूँ।
आपको किसके मार्फत सूचना मिली?
मेरे को ये सूचना सुभाष जी जो हरियाणा में है, सुभाष जी बोहरा, सुभाष जी बोहरा ने आपके नंबर दिए और उसके बाद में मैंने आपसे संपर्क किया।
सुभाष जी बोहरा। यहाँ आने के बाद आपने यहाँ पीछे जो यूनिट देख रहे हैं साथियों, इस यूनिट का आपने अवलोकन किया, घर पे डीएपी बनाई वो देखी, ऑर्गेनिक कुछ उत्पाद बनाए वो देखे। मोतीलाल जी, आपके पास साढ़े चार सौ बीघा, चार सौ बीघा ज़मीन है, आप एक बिजनेसमैन है, आप ऑर्गेनिक खेती क्यों करना चाहते हैं, क्या विचार है आपका?
नहीं नहीं, मेरा विचार तो ये है कि रसायन से जो खेती हो रही है ना, ये बहुत खतरनाक है और बीमारियों की जड़ है। ऐसा मेरे को लगने लग गया है और दिख भी रहा है। मैं चाहता हूँ कि मेरा हिंदुस्तान जो है ये इन खतरनाक रसायनों से बचे और ऑर्गेनिक की तरफ जावें, ताकि एक खुशहाल भारत का निर्माण हम कर सकें।
बहुत अच्छे विचार। हिंदुस्तान वासियों, मेरे अन्नदाता किसान बंधुओं, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, देखिए सोशल मीडिया एक ऐसा माध्यम बना है कि किसान कहाँ से कहाँ तक की जानकारी जुटाने में समर्थ हो रहा है। रही बात, इससे पहले आप ऑर्गेनिक का विचार लाएँ। मैं धन्यवाद देता हूँ मोतीराम जी को, जो इतना दूर चलकर जीरे की, खासकर विस्तृत राजस्थान में जीरा तो नहीं होता, लेकिन कुछ थार मरुस्थलीय इलाकों में जैसे जोधपुर, बीकानेर, जालोर, बाड़मेर और जैसलमेर, इस क्षेत्र में जीरा अक्सर विस्तृत होता है। अक्सर रसायन इस्तेमाल करते हैं किसान, लेकिन आपका जीरे को जो उत्पादन लेना है, आप चाहते हैं कि रसायन मुक्त अनाज मिले, ज़मीन सुधरे। आपने हमारे यहाँ मोतीराम जी गेहूँ की जो क्वालिटी देखी, क्या लगा आपको?
बहुत अच्छी क्वालिटी थी, चमकदार गेहूँ और जोरदार फसल देखी हमने।
गेहूँ जो देखा, गेहूँ की चमक आपने अच्छी देखी। इससे पहले देशवासी आपसे कुछ जानने के भी इच्छुक हैं।
आप के साथ ऐसी कोई घटना घटित हुई जिसके कारण आपका विचार ऑर्गेनिक की ओर आया?
हाँ हाँ ऐसी कई घटनाएँ घटित हुई है। कई प्रकार के, कई प्रकार के रोग जो मैं देख रहा हूँ ना, वो सब इस ऑर्गेनिक ऑर्गेनिक खेती नहीं होने की वजह से है और रसायनों से ही है। ये डायरेक्ट एसिड कई प्रकार की बीमारियाँ जो मैंने पढ़ी है, क्योंकि वो इस रसायनों के माध्यम से हो रही है।
आप एक व्यापारी है, आपका व्यापार में इंटरेस्ट है और इसके साथ साथ किसानी करने का विचार है। आपके पास जो भी ज़मीन है उसके अंदर आप पूर्ण रूप से ऑर्गेनिक होना चाहते हैं।
जी।
तो इस वीडियो के माध्यम से देशवासियों आपको संदेश, जहां कहीं से भी आपको ऑर्गेनिक उत्पाद बनाने के लिए, घर पे रासायनिक को छोड़ने के तरीके सीखने के लिए आपको अगर आवश्यकता पड़े तो जहां कहीं से भी वेस्ट डिकम्पोजर मिले, पर साथियों ध्यान ये रखें आप वेस्ट डिकम्पोजर अमेजॉन से न लें, क्योंकि अमेजॉन के वेस्ट डिकम्पोजर में शुद्धता नहीं है। मैं हर वीडियो में अब ये बताने का प्रयास कर रहा हूं, आप अमेजॉन के चक्कर में ना आए। जिस किसी किसान मित्र के पास ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोजर गाजियाबाद वाली टेक्निक से बना अगर आपके पास गोल है, उठाइए बोतल, बांटिए मित्रों को, ताकि जैसे आप रसायन मुक्त हुए, जैसे आपकी ज़मीन रसायन मुक्त हुई, आपका खर्चा कम हुआ, उत्पादन अच्छा मिला, वैसे ही हर एक किसान तक वेस्ट डिकम्पोजर देने का प्रयास करें। कैसी लगी आज मोतीराम जी के साथ हमारी वार्तालाप, इसके बारे में आप ज़रूर अपने कमेंट करें। धन्यवाद देशवासियों। मोतीराम जी, आप देशवासियों को क्या संदेश देना चाहते हैं जो युवा बेरोजगार बैठे हैं? क्या ऑर्गेनिक खेती करने के इच्छुक आप हैं और युवा साथियों के लिए एक संदेश दीजिए।
मेरा संदेश स्पष्ट है कि युवा साथी अगर इस ऑर्गेनिक खेती के में अगर जुड़ जाएँगे जुड़ जाएँगे तो ये बेरोजगारी की समस्या स्वतः ही समाप्त हो जाएगी और एक ऑर्गेनिक जो हमारे को प्रोडक्ट मिलेंगे, इसकी वजह से देश में सतयुग आएगा आएगा आएगा।
किसान साथियों, हर चीज़ बाजार में उत्पादित की जा सकती है, हर चीज़ बाजार में बनाई जा सकती है, लेकिन अनाज बनाने की फैक्ट्री कोई नहीं बना सकता। इसको तो बरसात का पानी, ट्यूबवेल का पानी और इसके लिए ज़मीन और किसान को मेहनत करने के बाद ही इसका उत्पादन लिया जाता है। तो देशवासियों, रहिए स्वस्थ, तंदुरुस्त और उत्तेजित। मैं आप सभी देशवासियों की सहायता के लिए फिर से तैयार हूं। धन्यवाद।